कोरोना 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 जहां देखो इंटरनेट पे यूटूब पे टीवी पे आख़वार में चर्चा में हर जिए कोरोना कोरोatellisby हमारी माज़िक बीमारी जदा हो गई है और जो हमारे फिजिकल बीमारी है वो कम है जितने भी वीडियो या जितने भी वाइले जितने भी मैसिज आ रहे हैं वो अधिकतर डराने वाले और लोगों को घवराहत पैदा करने वाले आ रहे हैं जो साबधानी वाले मेसेज हैं, आदमी उनDid साबधानी उको सोच समझ कम रहा है और ढराने वाले मेसेज उउनको ज़्यादा दिखा है। चुकि YouTube और Facebook पैसा देते हैं वीडियो को चलाने के लिए वीडियो जितनी ज़्यादा लोग देखेंगे वीडियो चलाने वाले को उतना ज़्यादा पैसा मिलता है इसलिए वीडियो बनाने वाले और वीडियो चलाने वाले अपनी प्रसद्धी के लिए या अपना नाम कमान या अपना पैसा कमाने लिए या किसी अज्ञानताने हैं, सिर्फ ये जानते हुए कि वह वह सायथ बहुत बढ़ा काम कर रहे हैं, वो ऐसी जानकारियय दे रहे हैं, जो जानकारियों का ना सर है ना पैर है ना ही कोई basic है ना ही कोई relation है जिने लोगोंने कोरोना के disease को या virus को या hospital को या doctors को या काम करते हैं लोगों को देखा तक नहीं है वो भी कोरोना के specialist बने गूंग रहे हैं और धादल वीडियो पर video और message पर message ऐसे डाल रहे हैं जैसे सबसे बड़े साइंटिस्ट और सबसे बड़े डॉक्टर फ्लॉस पर वही हैं। आप ऐसी वीडियोज को ना देखें क्योंकि ऐसी वीडियोज आपके मन मस्तिक्स में कॉरोना का दवाब बढाती हैं। कोरोना का इस्टेटिक्स को इतना ज़्यादा खराब नहीं है और वाइरस बहुत खराब चीज नहीं होती वाइरस हमारी बोडी बिल्डिंग की सबसे पहली एहमियत है जब हम बने जब हमारा सरीर बना जब जानवर बने तो जानवर बनने की जो सैल है उस सैल से उस कोसिका से पहले जो चीज बनी थी वो वाइरस है जिसको गलती से हम विश अनु बोलते हैं बेसिकली वो जी बनु मी होता है यानि जो वाइरस हमें सही फायदा देता है उसको हम जी बनु बोलते हैं लाइफ का एटम बोलते हैं और जो हमें नुक्सान देता है हमारे बोडी को, सरीर को, या पेड़ को, पौधो को या जन्तो को उसको हम विस का या डैथ का अनू बोलते हैं, वाइरस बोलते हैं, बिसिकली वाइरस नहीं जानता कि वो जी बनू है या विस अनू है, इसलिए ब हैं, एक लाग सवालाग देड़रा के करें महां इंफेक्टिड लोग होंगे, उन इंफेक्टिड लोगों मैंसे भी, अगर एक लाग इंफेक्टिड हुए हैं, तो वो भी अपनी गल्ती से और अपनी लापरवाई से, या अन जाने में हुए हैं, तो उन मैंसे जो 90,000 होग हैं, वो जादो बूरे हैं, या वाइरस को समझनी पाए, या वाइरस उन पर काविज हो गया, या पहले से ही उनके कोई ना कोई डिसीज है, या लापरवाई है, इस कारण से वो उसके खत्रे में या उसकी बांटिर में आ गये हैं, उसके बाद भी डॉक्टर्स को क्य कर रहे हैं, और दवाईयां लगबग बहुत रिसेट्स पे ट्रायल पे चल रही है, तो इना भी दवाई काम कर रही है, जैसा कि जैपूर के अंदर बताया था कि डॉक्टर्स के मरीजों को एक साल पहले ठीक कर दिया, ऐसी बातें भी बहुत ज्यादा काम्याव और बहुत ज्यादा अच्छी है, पूरी दुनिया के अंदर जो साथ अरव लोग हैं, साथ अरव के साथ अरव इन्फेक्टिड नहीं है, या किसी देश में चायना में अगर सो करोड से ज्यादा आवादी है, तो सो करोड की सो करोड इन्फेक्टिड नहीं है, वार सारे लोग नहीं म इसको बोलते हैं क्वारिंटिन का मतलब है कि जो विशाणू या जो वायरस या जो ऐसी चीजे जो मनुस्य के लिए जानवर के लिए खतनाक हैं उनसे दूर रही है जो डाक्टर होते हैं डाक्टर की जहां पे वायरस की निडिलिया सुनी पड़ी होती है उस जगे सब्द को इस्तमाल किया जाता है ऐसा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि अब इतक इसका कोई इलाज नहीं है और सबसे बड़िया इलाज यह है कि आप इससे दूर रहें क्यों दूर रहें दूर इसलिए रहें कि वायरस अपने आप आपसे नहीं चुपक रहा है ना वो आपका नाम पता पूस्ता हुआ आपके पीछे आ रहा है वाइरस की ना आख होती है ना विशाणों के कान होते हैं ना उसके पास पैर होते हैं ना मोटर साइकल है ना कार है ना हवाई जहाज है ना कोई समुद्र का जहाज है ना वो पैदल चलता है ना वो दोड़ता है और वो अगर बा या ओफिस में या हॉस्पिटल में जा रहा है वाइरस को जो ले के आ रहा है वो आप ले के आ रहे हैं बिसीकली वाइरस के जो वाहन हैं जो केरियर हैं जो वाइरस को लाने ले जाने का काम करने हैं फैलाने का वो आप कर रहे हैं क्योंकि वो आँखोंसे दिखाई नहीं देत वो इतना छोटा होता है कि एक सेंटीमीटर में लगबग साले सात लाख अगर लाइन लगा के वाइरस इखटे किये जाएं तो एक सेंटीमीटर में साले सात लाख आ सकते हैं या एक अगर आप जो छोटी चमच होती है उसमें समंदर का पानी लें तो उसमें एक करोर तक वायरस आपको समंदर के पानी में नहीं लेंगे वायरस हमारे आसपास लगबग 4,800 रहते हैं और हर समय वायरस रहते हैं हमारे अंदर body के अंदर virus आते रहते हैं जाते रहते हैं पूरे हवा में पूरे वातरवर में 4800 प्रकार के virus तो identified हो चुके हैं virus हमारी building block है हमारे सरीर को जीब के सरीर को बनाने की पहली कड़ी है virus एक कमाल की चीज़ है कि ना तो वो material है और ना ही वो जीब है यानि के जो पधार्थ और जो जीवन है उसके बीच का जो चीज है आइटम है वो वाइरस है इसको ऐसे समने के कोई पधार्थ पढ़ा हुआ है पधार्थ चलेगा नहीं दोड़ेगा नहीं और यहां कोई मनुस्य का सेल पढ़ा हुआ है कोशी का पड़ी हुई है या कोई ज आराने के लिए होता है कि ताकि वो अपना प्रोडिक्शन कर सके अर उसप्रयाम के न हाथ होते न पैर होते न उसे कहीं से खाना मिलता है वो ऐसे ही पढ़ा रहता है मगर वो पुराम होता है अगर temperature बढ़ जाए या नुकुल परिष्थिती ना हो या आप साबून से हाथ दो लें या sanitize कर लें या कुछ दिन तर वो पढ़ा रहे खुछ गंटे तक पढ़ा रहे जैसे इस case के अंदर 22 गंटे में ये वाइरस सब्जीगे से अपने आप खतम हो जाता है तो वो सरीर पर भी अगर आपके गरेगा तो आपके सरीर में घुसेगा नहीं क्योंकि उसके हाथ पर नहीं है और उतर की जो आपकी तोचा या skin होती है वो बिल्कुल dead होती है इसलिए अगर skin पर वो गिरता है तब भी आपको खत्रा नहीं है खत्रा तब हो सकता है जब वो आपके आँख नाकान मुँज के अंदर जाये यानि कि आपके सरी में प्रिवेस करे तब भी खत्रा इतरा नहीं है क्योंकि अगर वो मुह से जाता है तो मुझे अंदर बहुत सारा acid होता है acid अच्छे अच्छे बैटिरियार वाइरस को गला देता है HCL acid जला देता है तब भी खत्रा कम है अगर वहाँ से भी वो बच जाता है और आगे जाता है तो उसके बाद एक इंटर्फेरोन करके चीज़ होती है सरी के अंदर वो इंटर्फेरोन उसको पहचाल लेती है और जिन cells में वो जाता है उस cells को मार देती है या उनके आसपास की cell को मार देती है अगर वो cell के अंदर घुच्पी जाता है तो वहाँ एक enzyme होता है वो उसके DNA को यानि जो उसका पुराम होता है उसको desktop कर देती है खतम कर देती है इसके अलावा और भी कैई सारी चीज़ें दिवार के अंदर होती है जो antibodies होती है blood उनको पचालता है antibodies बनाता है वो उसको मार देती है बहुत सारी दिवार पार करने के बाद में वायरस आपको जाके धिक्कत पैदा करता है उसके बाद में फिर दवाई आती है medical चाहती है यानि वायरस की आपके सरीर में घुसने की यात्रा बहुत लंबी है मगर आप उसको आसन बना देते हैं आप उसको आसान ऐसे बना देते हैं कि एक तो आप अपने आपको जो समझते हैं कि हम से बड़ा कोई मर्द नहीं, हम से बड़ा कोई जानकर नहीं और हमारा वो वाइरस क्या कर लेगा जो माइक्रोस्कोप से या टेलिस्कोप से भी नहीं दिखाई देता है, क्योंकि वो एले मिलोंगे तो आक के कप्लों में आजाएगा और फिर जैसे हिए अप शांस dieta या कि अन्राल होने से χोन में इसारा, कुछ फॉहा से आते हैं तो वारिस के बहुत प्रकार और बहुत तरीकिंगे होते हैं तो तो आप उसको इस पेस दे रहे हैं, आप उसके वाहग बनने हैं, आप उसके नौकर बनने हैं बिसी कली, अपनी इस बात में, इस इगो में है कि हमारा वाइरस क्या कर लेगा, और इसी का फाइदा वाइरस उठा रहा है, क्योंकि आप बहुत तरी से आ रहे हैं, जा रहे हैं, आप बात नहीं मानने डॉक्टरों की क्योंकि अगर आप दो हपते, तीन हपते तक अंदर रहते हैं और किसी से नहीं मिलते हैं, जुनते हैं तो वाइरस कहीं आए गए नहीं क्योंकि उसे लेने कोई गया ही नहीं और जिन लोगों के वाइरस पहले आ चुका है उनमें 100 में से 80 ठीक हो जाते हैं 90 ठीक हो जाते हैं 10 की critical position होते हैं वो भी जो अपनी लापरवाई से होते हैं या जिनको क्यों नहीं मिल पाती है तो वाइरस वे दो तीन हपते में पूरी दुनिया से साफ हो सकता है जैसे चीन ने किया चीन ने सबको घरमे बंढ़ कर दिया घरमें बंढ़ करने से वाइरस की बचारे की जो टैक्सी और गारी है वो सब बंढ़ हो गई क्योंकि टैक्सी गारी है उसके nocker driver तो आप ही है तो लोगों ने आना जाना बंद कर दिया और जहाँ वाइरस मिला वहाँ सावन के पानी से दो दिया या सेनिटाइजर से दो दिया या किसी चीज़ से हाथ साफ कर लिए या उसमें धूप लगा दी या उसको 22 गंटे के लिए या 4 दिन के लिए या 5 दिन के लिए ऐसा पार्टिकल है ऐसा उसको अधजी बोल सकते हैं आधजी बोल सकते हैं जो आपको नोकर बनाए बिना आपको नहीं मार सकता आपको खतम नहीं कर सकता आप खुद उसे लेने जाएंगे खुद उसके ड्रावर बनेंगे खुद उसके नोकर बनेंगे खुद उसके गुरामी करेंगे खुद उसे अपने अंदर डालेंगे तब वो आप पे हमला करेगा अधरवाइद उसकी वकात नहीं किसी वाइरस की कि वो आपका बाल मांका भी कर सके इसलिए जो लोग जानकारी नहीं डखते हैं या जो जानकारी में कमजोर हैं जिनको समझ में नहीं कर रहा है उनको तुरंट ही अपने सरी को नहां दोकर अपने हाथ परों को साबुन से दोकर अपने घर को साबुन से साफ करके और लोगों से आना जाना बिल्कुल बंद कर देना चाहिए बच्चों से बिल्कुल बंद कर देना चाहिए तो पूरा भारत बच जाएगा आप भ भारत अगर चाहे तो यहां लाखो करोड़ फ्लेट पड़े हुए खाली, उनको अस्पिताल बना सकता है एक दिन के अंदर, इसने घवरानी जो उतनी है, यहां जो हर सेहर में लाखो फ्लेट खाली पड़े हुए वो सब अस्पिताल एक दिन में बन सकते हैं, मगर इसकी के लोग हैं कि वो सब अगर स्वेम सेवत बनके आके सेवा करेंगे, तो यहां सेवादारों की भी कमी नहीं रहेगी, यहां पैसे की भी कमी नहीं है, अगर सरकार के पास भी पैसा ना हो, तो यहां जो मंदरों में दान, मर्जिदों में दान, गिर्जाघर में दान, बुद तो वेंटिलेटर बहुत आसानी से बना सकती हैं, एक दिन में हजारों वेंटिलेटर तियार हो सकते हैं, यहां सेवादारों की, यहां नर्सों की, यहां इतनी बिरोजगा लोग हैं कि वो सब काम पे लगाए जा सकते हैं, यहां जो डॉक्टर का सूट होता है प्लास्टिक का क्योंकि यहां सब इतने हाथ के कारीगर हैं कि एक दिन में लाखों करोडों सूट बनाए जा सकते हैं सरकार अगर दरड इच्छा दिखा दे और यह कह दे कि यह सारा काम युद इस्तर पर होगा तो तीम दिन के अंदर इस्तिति उविट पट होगी कि वाइरस हम आ गएं वो बड़ा खुददार है बहुत समझदार है वो हमला नहीं करता वो किसी पहलत में नहीं आता आप उसको मत छेड़ो वो आपको कुछ नहीं कहेगा क्योंकि वाइरस हमारे सरीर की बिल्डिंग ब्लॉक है हमारा सरीर जानवरों का सरीर वाइरस से ही सुरू हुआ है जो विसाणू है सबसे पहले जो मतिल है विसाणू है उसके बाद हम बने हैं इसलिए वो हमें ढूंता है हमारे सरीर में आता है और हमारी सेल्स को हमारी कोशी काओं को पहचान लेता है और उनका इस्तमाल करता है वाइरस काम कैसे करता है वाइरस काम करने का तरीका बहुत आसान है बिसिकली वाइरस को कुछ नहीं पता वो एक छोटा सा पुडाम है अगर वो आपके सरीर के अंदर आ जाता है तो वो आपके सरीर से भोजन पानी चाहता है और चाहता है कि अपनी वो प्रिजमिन समतागों बढा ले, अपनी जैसे और लोगों को पैदा कर ले उसे नहीं पता कि आपको फायदा होने वाला है या नुक्सान होने वाला है और अपने जैसे बहुत सारे वार्षिस को पैदा करता है यही आदमी की यही जीवों की बेसिक जो टेंडेंसी है जो बेसिक बेवारे वो यही है हम भी चाहते हैं कि हमारे बहुत सारे बच्चे हों जानवर भी चाहता है कि हमारे बहुत सारे बच्चे हों क्योंकि इसको बोलते है survival of the fittest यानि कि जो ज़्यादा रहेगा जो तगड़ा रहेगा वो प्रकती में चलेगा ये basic मियन है जो उसके DNA के अदर होता है इसलिए वो हमारी sales से अपना काम कराके अपने जैसे बहुत सारे replicate यानि फोटो कॉपी पैदा करता है जो करोनों में होते हैं अपने आपको आगे बलाता है ये जीवन का basic से धानत है वाइरस हमारे जीवन की पहली कड़ी है हमारा दुस्मन नहीं है मगर अपना काम कराने के चकर में हमारी जो sales हैं वो खराब हो जाती है या तो वो society कर लेती हैं मर जाती है या वो सड़ जाती है या हमारा immune system उनको मारना सुरू कर देता है हमारी sales damage होने सुरू जाती है खराब होने सुरू जाती है और हमारा जो सरीर है बाकी organ है वो फिल होने सुरू जाती है वाइरस को नहीं पता कि वो आप मर रहें या जी रहें वो अपना काम करता है जितना काम उसके DNA में, RNA में यानि जितना software उसके virus के अंदर होता है वो उतना ही काम करता है उसे आपके जीने मरने से कुछ नहीं पता वो आपको मारना नहीं चायता आपके पीछे नहीं है वो आपको target नहीं कर रहा है मगर आप उसका भोजन हैं आप उसके बच्चे हैं इसलिए वो आपको बहुत ज़्यादा जब आप इसरी में आता है तो घर अपना बना लेता है आप उसको मत चेड़िए अपने घर में रहिए उसका जो होना होना है हो जाएगा आप बच जाएगे भारत में जो मुसीबताई हुई है जो आपात का लाया हुआ है उसको समझिए आप चाहे पड़ली के हैं चाहे अनपड हैं चाहे बहुत ज़्यादा विद्वान हैं चाहे बहुत ज़्यादा अमीर है बहुत ज़्यादा गरीव हैं चाहे किसी धरम के हैं चाहे किसी मजब के ह हैं चाहे आपकी कोई पार्टी है चाहे आप किसी के देता है अभी तो भारती होने का समय है आप भारती के लावा कुछ नहीं है तो भारत को बचाने के लिए अपने आपको बचाईए धन्यवाद खुकदगने aujourd'क खुक के लिए अपने अबाती है उलमस का लावा मजाए भारती है । हा बचाने को अबचाने दो औहः चाहे हैं टो तो 8,0 बचा है । झाल झाल